पारिजात का फूल देखा है पूल है पारिजात का हार्शंगारता जो कुष्प तोड़तर भगवान देवधिने महादेव को नहीं चड़ाया ज़ए कौन सा फूल जम के वो लज़ाता केवल एक पुष्प है पारिजात का जो तोड़कर ब्रक्ष से तोड़कर पोधे में से तोड़कर उस फूल को महादेव कर नहीं चड़ाया जाता केवल एक पुष्प ऐसा है पारिजात का हरसंगार का वो फूल जब परत्वी पर गिरता है जमीन पर गिरता है उसको उठाकर भगवान को चड़ाया जाता है वो पेड़ से तोड़कर नहीं चड़ाया जाता है केवल एक पुष्प जम के बोलो कौन सा पुष्प है और जम के बोलो आप से इसलिए जम के बुलवा रहे हैं कि पडोसन भी अच्छे से सुन ले वो पुष्प ऐसा पुष्प है अगर हम गेंदे का फूल तोड़ते हैं अगर हम धतूरा तोड़ते हैं हम कोई पती प्रत्री पर गिर जाता है जमीन पर गिरता है और जमीनैंसे उठाकर महादेऊ को समर्किति पिर आ जाता है बोल बम का नारा है के वाले के अब लोग कहें कि गुरुजी ये पारिजात का फूल जमीन पर गिरता है फिर उसको ठाकर भगवन को चड़ाया जाता है तो वो तो जमीन पर गिर गया शुद्ध हो गया बेकार हो गया है लोग का इंगे की कीचड़ का है धूल का है मिट्टी का है श्यू महापुराण की कठात है पारिजात के पूल को ब्रक्ष से तोड़ कर महादेव को इसलिए नहीं चड़ाते क्योंकि हम एक साधारण जमीन पर रहने वाले कंतर मिक्टी में रहने वाले हम साधारण रहते हैं और जब मिक्टी में गिरे हुए फुश्पुखो जब हम उठाकर भगवान देव अजिने महादेव को समर्पित करते हैं तो हम महादेव से ये करते हैं बाबा जैसे ये पारीजत का फूल मिक्टी में गिरा है धूल में गिरा है और हमने आपको समर्पित करा है बाबा ऐसे ही इस संसार सागर में हम गिरे हुए हैं हम को भी स्विकार करना और अपना अपना मान है एज़िशी भैतर कालवाची है कैलाशी जविशी ज़ीज़िशी है पूरवशी अपसरा पारीजात के पुश्पफ़ो लेकर है कब खिलते हैं पारिजत के फूल? दिन में की रात के रात को? रात को सुबहा तक गिर जाते हैं लगवगवगद दशेरे के समय पर दशेरे से आगे पीछे ही ये पारिजत के फूल जादा आते हैं ज्यादा तर कुष्पुस की समय पर और जो समझदार वित्ति होते हैं वह वह पारिजात के पुष्प को कई माताओं की आदत रहती है अब यहां पर एसा है की नहीं अंदो हमारे अगर पारिजात का पुष्प है न तो इसको एसे जमीन पर से उठा कर उसको भगवान श्यू पारिजाद का पुष्प जो शिवरात्री करने वाले होते हैं या प्रदोष का ब्रत करने वाले होते हैं या संबर केष्टमी का ब्रत करने वाले होते हैं या सावन के महिने में पूजन करने वाले होते हैं अब पूरे साल तो पारिजाद के फूल आते नहीं है तो आते हैं त पारिजात्वा पुष्प यह वही पुष्प है जो दुर्वासा जी ने भगवान राम जी से बुलवाया था आयोत ध्या में शंकर जी कि पूजन के लिए दुर्वासा भावा बुलवाया था यह वो पारिजात्वा एक ँष्प पारिजात्व का पुष्प पुष्प नर्षा में और पानच पानच पारिजात्व भ्रक्छ परत्ति यह वह ध्याण देना त्जीऑ भाजन्देना एगे पारिजत्कपुष्प पारिजत्ब्रचकी पत्याँ पाँंच बट पत्र जितने लोग आश्टा पर देख रहे इंटीवी पर देख रहे यूटीब फेस्बॲूप पर देख रहे पाड़ा सावजानी से पाठ बेलपत्र पाठ पारिज़त ब्रच्य की पत्तियां एक पारिज़त प्रश्ट प्रयास करा करो कि प्रतेख प्रदोश्ट पर या प्रतेख शिवरादरी पर उसको समर्पित प्या प्रयास पेल पत्री भी उठा कर लियाना पारिज़त की पत्तियां भी लेकर आजाना और पारिज़त जो पुश्पुश्ट है वो भी लेकर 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 जितने लोग वाकर लेकर चल रहे हैं जितने लोग लाठी टेकर चल रहे हैं जिनकी कमर में प्रबलम हो गई जिनकी डि या डॉक्तर ने कह दिया कि आप्रेशन कननापड़ेगा एक बार कर दे पांच बेल पत्र पांच पारीजात्थ की पत्थिया एक पुष-पुष पारीजात्था किjach किसी भी श EVERY पर हर महीने शिवरात्री आती किसी भी शिवरात्री पर बाबा को समर्पित करिये एक लोटा जल समर्पित कर दो और बाबा पतालिश्वर महादेव का नाम लेकर समर्पित करकर उसको उठा ले पहले जो बेल पत्री लेकर आये हो रोज एक बेल पत्री पांच दिन तक खाना ह फिर पांच जो पारिजात की पत्तियां हैं उसको रोज एक पत्ति को खाना है आकरी में जो कुष्प है वो कुष्प को खा लेना 15 दिन के अंधर तुम्हारा घोटना और तुमारी कमर कामदना प्रारम करेगी ज़ें तुमोट कर चल जब पारी जाट का पुष्ट बड़ी बड़ी आनंदता देता है, बड़ी आनंद, एक पत्र है, शंकर भगवान को चड़ा हुआ एक पारी जाट का फूल उठा कर, अगर आप एसे ही नहीं खा सकते तो उसकी घोली बना कर खाने का प्रयास है, और एक और बात आज़ा, इस व्यास को इसे कहना चाहेंगे, पारी जाट का जो पुष्प होता है, पारी जाट का जो भूल होता है, उस पुष्प के नीचे जो एक कैसरिया कलर की डंडी होती है, करें दर्शना करें, अरे बोलो तो जम करें, तो जो पुष्प होता है, उस पुष्प के नीचे एक कैस केसरिया कि अगर बाबा की कृपा आप पर हो जाए और कहीं से पारिजात के थोड़े बहुत फूल आपके पास में कगरित हो जाए और मान लो वो पुश पुश तुमने शंकर जी को नहीं चड़ाए हैं और उसके नीचे की जो डंडी है उसको तोड़ कर तुमने सुखा पीस कर उसको आपने जब्वी में रख लिया जब्वी भगवान शंकर के मंदिर में जाए और उसका अगर आप शंकर भगवान को केसर से लख लगाना प्राराम करें तो मनों काम नश्रपून पारिजात के फुष्प का इतना वर्णन है और कोई कहें कि गुरुजी आप ये पारिजात के व्रच का जो वर्णन कर रहे हो आप जो ये पारिजात के व्रच का वर्णन कर रहे हो तो हमारा निवेतान है इसको हमने हरीवन इस पुरान में से लिया कौन सी पुरान में से हरीवन्स पुरान में से पारीजाद के फूल का वर्णन हरीवन्स पुरान के अंतर का जो वर्णन किया गया है पुष्प का जो वर्णन किया गया है शिप को माता लच्छनी भी मर्पित करती है भगवान कर को पारीजाद को और अगर भगवान में करपा करी हो आपके यहाँ आपके नजदीक में आपके अडोस पडोस में कही है आपके आडोसन पडोसन पीछे वाली धडोसन अगर किसी के यहाँ पर अगर पारिजात का कोई पोदा हो पारिजात का अगर कोई ब्रच्च हो तो प्रयास करना एक पारिजात की पत्ती को अगर अशुक सुंदरी वाली जगा पे चड़ा कर आपके घुटने में तकलीफ है, कमर में तकलीफ है, आप नहीं चल पा रहे हो, नीचे नहीं बें पा रहे हो, तो कम से कम एक महिना लगा कर पारिजात की पत्ती को शंकर पर चड कितना अभी कमर में दर्ग है कितनी भी पाउं में प्रग्मा को चलना हो आईगी पारिजद के फूल का पारिजद की पत्ती का बड़ा समुद्र मन्थन के अंदर प्रगट हुए कितने मन्थन में जो प्रगटे हैं उसमें से एक ब्रग्ष है पारिजद का बड़ा जो मन्थन समुद्र मन्थन में जो प्रगटे हैं